Comprehensive preparation app for all the examination के आज के इस daily current affairs के सेशन में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज का ये सेशन बेहद खास होने वाला है क्योंकि आज के सत्र में हम लोग 19 अगस्त 2022 के इंपॉर्टेंट current affairs के इवेंट्स को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि हमारे सभी स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन, चाहे वो यूपी का हो, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो एमपी, राजस्थान, हरियाणा, किसी भी स्टेट पीसीएस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए बेहद खास होने वाला है। तो जुड़ जाइए मेरे साथ सुबह सात बजे से सोमवार से शनिवार daily current affairs के विश्लेषण में, जहां पर हम लोग current affairs के न्यूज का विश्लेषण करते हैं। तो क्या हाल है आपके और कैसे हैं आप सभी लोग? तो आप सभी तक मेरी आवाज यानी कि ऑडियो और वीडियो एकदम क्लियर आ रही है तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा। और आज हमारा एक बेहद खास दिन है क्योंकि आज कृष्ण जन्माष्टमी है। तो सबसे पहले आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं, राधे राधे। तो कौन-कौन लोग हमारे साथ जुड़े हैं, आइए एक नजर डालते हैं। ममता, रुचि, किरण, समीक्षा, इरफान, शिवानी, मुनमुन, श्रेया, माधवी, रिद्धि, ऋचा, रितेश, अर्चना, ऑप्टिमस, प्रमोद, रोशनी, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Aadhya, Shobha, very good morning. Umesh, Monika, Richa, Ekta, Neeraj, AKS, Vivek, Anuradha, Anamika, Rana, Kumari Usha, Sandeep, Komal, Riya, Nisha, सभी का स्वागत है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। ऑडियो वीडियो क्लियर आ रही है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सत्र को। सबसे पहले नजर डालते हैं प्रमुख सुर्खियों पे जो कि आज के सत्र में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारी आज की न्यूज निकल करके आती है 15 अगस्त के दिन हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा आने वाले 25 सालों के लिए जब हम देश के हम 100वीं वर्षगांठ को मनाने वाले हैं तो उसके लिए हमारे पंच प्रण गोल को लेकर के आया गया है। तो ये पंच प्रण है क्या और ये पांचों गोल हमारे किन किन क्षेत्रों को आगे लाने के लिए किया गया है जिससे कि भारत को हम एक विकासशील देश से विकसित देश की तरफ लेकर के जाएंगे, इसके बारे में चर्चा करेंगे आज की पहली न्यूज में। सेकंड हमारी हेडलाइन निकल करके आती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक मंथन प्लेटफॉर्म को लाया गया है जिससे कि भारत में उद्योग और हमारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट के बीच में एक रिलेशनशिप और कोलैबोरेशन को बढ़ाया जाए। क्योंकि आपको पता ही है कि कोई भी नवाचार या फिर कोई भी हमारी नई तकनीक हमारे उद्योगों के काम आती है, लेकिन दोनों के बीच में हमारा अंतर होने की वजह से हमारी क्या एक्चुअल जरूरत है उद्योगों को वो हमें पता नहीं लग पाता। तो उद्योगों को किन चीजों की आवश्यकता है उसके लिए अब ये मंथन प्लेटफॉर्म हमारा काम करेगा। तो कैसे काम करेगा इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे और किस विभाग और किस मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है इसकी भी चर्चा करेंगे।
थर्ड न्यूज निकल करके आती है जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हम इसे कहें कि इससे सवाल आने की एक हजार प्रतिशत की संभावना है तो कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि भारत के हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा हमारे इंडियन आर्मी के लिए एक आदर्श जो हमारा सैनिक होता है उसका एफ इनास सिस्टम को लाया गया। तो एफ इंसास सिस्टम है क्या, इसकी फुल फॉर्म जानेंगे और इसके अलावा जो भारत का आधुनिक सैनिक होगा यानी कि हमारा जो सिपाही होगा वो किन किन हथियारों से और किन किन उपकरणों से लैस होगा युद्ध में, उसका भी एक मॉडल को यहाँ पे रिलीज किया गया है। तो क्या है वो मॉडल और क्या क्या चीजें उसके अंदर मौजूद होने वाली हैं, इसकी चर्चा करेंगे हम आज की थर्ड न्यूज में। फोर्थ न्यूज निकल करके आती है हमारे भारत की सरकार के द्वारा श्रीलंका को एक Dornier maritime reconciliation aircraft gift किया गया। तो ये एयरक्राफ्ट क्यों गिफ्ट किया गया, क्या इसका उद्देश्य है और श्रीलंका इसका इस्तेमाल किन काम के लिए करेगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे आज की चौथी न्यूज में। इसके अलावा हम यहाँ पे ये भी डिस्कस करेंगे कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये भारत में कहाँ पर बनता है और अभी तक भारत में कितने ऐसे एयरक्राफ्ट बनाए गए हैं जो कि श्रीलंका को हमने गिफ्ट किया है। नेक्स्ट न्यूज निकल करके आती है IRDAI के द्वारा, यानी कि हमारा insurance regulatory authority of India के द्वारा एक हैकाथॉन को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है बीमा मंथन 2022। तो आज देख सकते हैं कि मंथन नाम से दो न्यूज हमारे सामने हैं, एक मंथन प्लेटफॉर्म को भी हम देखेंगे और दूसरा बीमा मंथन। तो दोनों अलग अलग हैं, इससे कंफ्यूज मत होइएगा। ये बीमा जो है मंथन, ये हमारा बीमा क्षेत्र का है और वो हमारे औद्योगिक क्षेत्र में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए, रिसर्च के लिए लाया गया है। तो क्या है विस्तृत तौर पे इसके बारे में भी यहाँ पर जानेंगे। छठी न्यूज जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है और इस साल परीक्षा में पूछी भी जा सकती है, तो मध्य प्रदेश का जो मांडला जिला है वो देश का पहला फुल्ली लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन गया है। तो ये फुल्ली फंक्शनल लिटरेसी होती क्या चीज है, यानी कि कार्यात्मक रूप से हमारा साक्षर जिला होता क्या है और किसी भी व्यक्ति को हम लोग कार्यात्मक रूप से साक्षर कब बोलते हैं, यानी कि उसके अंदर कौन-कौन सी क्वालिटी या कौन-कौन से हमारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो फुलफिल होती है जब हम उसको कार्यात्मक रूप से साक्षर कहते हैं। तो इसके बारे में चर्चा करेंगे छठी न्यूज में। सातवीं न्यूज निकल करके आती है मरीना तबस्सुम, जो कि बांग्लादेश की एक आर्किटेक्चर हैं, वो पहली ऐसी दक्षिण एशियाई व्यक्ति बन गई हैं जिनको Lisbon triennial lifetime achievement सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो ऐसा क्या कार्य किया गया मरीना तबस्सुम के द्वारा जिनके वजह से इनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है, और इसके अलावा इनके कुछ प्रोजेक्ट्स पर भी नजर डालेंगे जो कि इनके द्वारा बनाए गए हैं।
सातवीं न्यूज निकल करके आती है, आठवीं न्यूज आज की, सॉरी लास्ट न्यूज निकल करके आती है, मेघालय के स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को हमारी जिम्मेदारी दी गई है दूसरे नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स को आयोजित करने की। तो कब हमारा दूसरा संस्करण पूर्वोत्तर ओलंपिक्स का आयोजित होगा, कितने राज्य इसमें हिस्सा लेंगे और इसका पहला संस्करण कब हुआ था और कहां पर हुआ था और कितने खेल इसके अंदर हम लोग आयोजित करने वाले हैं, इन सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे आज की आठवीं न्यूज में। तो ये आज की हमारी प्रमुख हेडलाइंस थी जिसको हम लोग डिटेल में आज के सत्र में कवर करने वाले हैं। तो very good morning and welcome everyone. तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस न्यूज को और पहली न्यूज का विश्लेषण को स्टार्ट करते हैं। तो आज की हमारी सबसे पहली न्यूज निकल करके आती है 15 अगस्त के दिन हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा लाल किले के प्राचीर से पंच प्रण को हमारा घोषित किया गया, जो कि हमारे लक्ष्य हैं आने वाले अगले 25 सालों के लिए। तो पहले तो हेडिंग को नोट कर लें और फिर इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा स्टार्ट करते हैं। हम सब ने 15 अगस्त के दिन इस महोत्सव को देखा ही होगा, क्योंकि इस साल का हमारा ये महोत्सव क्या था, अमृत महोत्सव था। हम लोग अपनी आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ को पूरा कर चुके हैं और 76वीं में हम लोगों ने कदम रखा है। तो 76वीं वर्षगांठ से लेकर के 100वीं वर्षगांठ को हम लोग अमृत कल काल के रूप में बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं? अमृत काल के रूप में बोल रहे हैं। और इसी अमृत काल में भारत, जो कि अभी एक डेवलपिंग कंट्री है, यानी कि हमारा विकासशील देश है, इसको हमें डेवलप्ड कंट्री यानी कि विकसित देश बनाने के लिए इन पांच प्रणों को पूरा करना होगा। तो हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी के 88 मिनट के इस भाषण में अगर आपने देखा होगा तो इस साल का जो हमारा भाषण था वो था 88 मिनट का, 88 मिनट का ये हमारा भाषण था जो कि प्रधानमंत्री जी के द्वारा लाल किले से दिया गया था। तो प्रधानमंत्री जी के द्वारा यहाँ पे जो पांच प्रण लिए गए हैं वो क्या हैं, आइए पहले उस पर नजर डालते हैं। तो सबसे पहला प्रण कहता है विकसित भारत, यानी कि भारत को हमको क्या करना है, विकसित करना है, यानी कि डेवलपिंग से डेवलप्ड करना है। तो उसके लिए हमारा लाया गया है advance with greater conviction and the determination of a developed developed India, यानी कि हमारे पास हमें कदम रखना है एक नए कन्विक्शन से, यानी कि एक नई हमारी उत्तेजना के साथ कि हम एक डेवलप्ड भारत के रूप में खड़े हो सकें। तो ये हमारा क्या है, पहला प्रण है, यानी कि भारत को क्या करना है, विकसित करना है। दूसरा अगर हम बात करें तो हमें किसी भी प्रकार की गुलामी को समाप्त करना है, यानी कि get rid of any sign of slavery, यानी कि सभी प्रकार की हमारी गुलामियों का अंत करना है। ये हमारा क्या है, दूसरा प्रण है। ठीक है, नोट कर लीजिए। वहीं पर अगर हम तीसरे प्रण की बात करें तो हमें अपने विरासत पर गर्व होना चाहिए, यानी कि भारत का जो इतिहास है, स्वर्णिम इतिहास है, उस पर हमें गर्व होना चाहिए। तो take pride in in India's history. चौथे की अगर हम बात करें तो देश के अंदर एकता और एकजुटता होनी चाहिए, यानी कि पावर ऑफ यूनिटी। और वहीं पर अगर हम पांचवे की बात करें तो हमारे नागरिकों का जो कर्तव्य है उनको वो पूरा निभाना चाहिए। जैसे हमारे देश के प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का हमारा कर्तव्य होता है, वो वैसे ही हमारे नागरिकों का भी कर्तव्य है। तो हमारे मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री भी इस कर्तव्य से बाहर नहीं है। तो duties of citizens, duties of citizens such as those of PM and CM, यानी कि प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की जैसे जैसे हमारी कर्तव्य है वैसे ही हमारे नागरिकों के भी कर्तव्य है जो उन्हें पूरा करना है। तो अगर हम इन पांचों प्रण, प्रणों को, पंच प्रणों को पूरा करेंगे तो भारत क्या है, एक विकसित देश बनकर के तैयार होगा। तो नोट कर लीजिए, बेहद इंपॉर्टेंट हमारा क्या है, ये प्रण है और मेंस के आंसर राइटिंग में आपके लिए ये इस्तेमाल हो सकते हैं। आपने देखा होगा कि हमारे कई बार मेंस में और ऐसे राइटिंग में हमारे भारत को विकसित कैसे किया जाए, इस पर क्वेश्चन आ सकता है। तो अगर ऐसे राइटिंग में आपके पास क्वेश्चन आता है कि भारत को हमें विकसित कैसे करना है, तो आप प्रधानमंत्री जी का इस भाषण में इन पंच प्रणों का इस्तेमाल कर सकते हैं कि प्रधानमंत्री जी का जो विजन है कि भारत को अगले 25 सालों में हमें विकसित देशों में लेकर के जाना है, तो उसके लिए क्या करना है, हमें इन पांचों मुद्दों पर, जैसे कि भारत को विकसित करना, हमें अपनी विरासत पे गर्व होना, हमें नागरिकों के कर्तव्य को पूरा करना, हमें एकता को दिखाना और हमारे देश में जितनी भी प्रकार की गुलामी है उसको समाप्त करना हमें करना होगा। तभी जाकर के क्या है, हम देश को विकसित देश के रूप में खड़ा कर पाएंगे।
क्लियर? तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स में तो आपसे पूछा ही जा सकता है कि कौन-कौन से प्रण है इसमें से, लेकिन मेंस में भी क्या है, आपके आंसर राइटिंग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, डिटर्मिनेशन से पहले बेटा दा लिखा है, दा पहला पॉइंट है, मैं अच्छे से बता दे रहा हूं, नोट कर लीजिए। पहला पॉइंट क्या है? Advance with greater conviction and the determination of a developed India, यानी कि विकसित भारत को हमें लेकर के जाना है पूरे जोश और खरोश के साथ। हमें ये डिटरमिनाइ डिटरमाइन करना है, यानी कि हमें ये दृढ़ निश्चय करना है कि भारत को हमें विकसित करना है। दूसरा क्या कहता है? Get rid of any sign of slavery, यानी कि किसी भी प्रकार की गुलामी का अंत करना है। तीसरा, take pride in India's history, यानी कि भारत का जो हमारा इतिहास है या हमारा जो विरासत है, हमें उस पर गर्व होना चाहिए। चौथा है पावर ऑफ यूनिटी, यानी कि एकता में हमारी शक्ति है। और चौथा क्या है? Duties of citizen such as those of PM and CM, यानी कि हमारे नागरिकों का कर्तव्य जो जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्रियों का होता है, वो भी क्या है, इससे बाहर नहीं है। ठीक है, नोट कर लीजिए। क्लियर? चलिए बढ़ा जाए अगले पे। गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलिए अब आते हैं आज की सेकंड न्यूज पर, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। हमारे देश में आपने देखा होगा औद्योगिक क्षेत्र की भूमिका बहुत ज्यादा है, चाहे वो अर्थव्यवस्था में हो, चाहे वो रोजगार देने में हो, या फिर देश की जीडीपी में भी हमारा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर हम अपने औद्योगिक क्षेत्र को और बढ़ावा दें तो इसके लिए हमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आगे रहना पड़ेगा। और अगर हम देखें तो इंडस्ट्रीज और रिसर्च एंड डेवलपमेंट दोनों क्या है, अलग-अलग हैं, क्योंकि प्रौद्योगिकी का अगर आप बात करें तो वो अलग क्षेत्र में हमारा काम कर रहा है और इंडस्ट्रीज हमारा अलग क्षेत्र में है। तो इसीलिए हमारी भारत की सरकार के द्वारा एक इंटीग्रेटेड अप्रोच को लाया गया है, जहां पर हमारे द्वारा एक मंथन प्लेटफॉर्म, हमारा मतलब भारत सरकार के द्वारा एक मंथन प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है, जो कि हमारे उद्योगों को रिसर्च एंड डेवलपमेंट के साथ जोड़ेगा, ताकि जो हमारे उद्योगों की आवश्यकता है उस पर हमारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट की टीम या हमारा जो क्षेत्र है वो काम करके उनके सॉल्यूशंस को लेकर के आए। तो ये एक इनोवेशन रेवोल्यूशन की शुरुआत की जा रही है, यानी कि नवाचार का एक क्रांति को लेकर के यहां पर आया जा रहा है मंथन प्लेटफॉर्म के माध्यम से। क्लियर? तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तृत तौर पर। अगर हम इस मंथन प्लेटफॉर्म की बात करें तो इसको जो लॉन्च किया गया है वो है किया गया है office of principal scientific adviser of government of India. तो office of principal scientific adviser of government of India. तो भारत सरकार के अधीन आने वाला जो ये पद है उसके कार्यालय के द्वारा हमारा इसको लॉन्च किया गया है। और एनएससी यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज क्या है, इसको हमारा मंच को हमारा पावर कर रही है, यानी कि इस प्लेटफॉर्म को विकसित करने में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, जैसे कि आपने देखा होगा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, वैसे ही हमारा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है, तो उसके द्वारा इसको हमारा हमारा विकसित किया जाएगा। तो एनएससी इसको पावर्ड करेगी और लॉन्च कौन करा है, office of principal scientific adviser of government of India. अब अगर हम बात करें तो आपको अगर याद होगा अभी कुछ ही महीने पहले मैंने current affairs में आपको पढ़ाया था कि भारत के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं। तो आप में से कोई नाम जानता है कि वर्तमान में हमारे principal scientific adviser of government of India कौन है? बताइए, किसी ने याद किया था उसको कि ऐसे ही भूल गए थे कि सर ने पढ़ा दिया हो गया? तो वर्तमान में कौन है हमारे principal scientific adviser of government of India? तो नोट कर लीजिए जिसको नहीं पता है, डॉक्टर सॉरी डॉक्टर बोल रहा हूं, प्रोफेसर अजय कुमार सूद, प्रोफेसर अजय कुमार सूद, अजय कुमार सूद। तो प्रोफेसर अजय कुमार सूद वर्तमान में भारत के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार हैं और यही सरकार को क्या है, इन सब चीजों की सलाह देते हैं कि नवाचार कैसे किया जा सके। तो यहां पर हमारा प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों मिलकर के इस मंच पे काम करेंगे ताकि हमारे इंडस्ट्रीज को क्या है, नई टेक्नोलॉजी से अवगत कराया जाए और हमारा जो प्रोडक्शन है और जो हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसकी ग्रोथ को और बेहतर किया जा सके। क्लियर है? नोट कर लीजिए, कोई बात नहीं। अजय कुमार सूद, हाँ ठीक है बिल्कुल। तो क्लियर है सभी को ये वाली न्यूज? सेकंड न्यूज, हाँ बिल्कुल एकता, आपका कहना बिल्कुल सही है। पिछली वाली न्यूज में क्या एकता में ही शक्ति है, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अपनी अगली न्यूज की तरफ। नेक्स्ट न्यूज हमारी निकल करके आती है, हमारे रक्षा मंत्री जी के द्वारा एफ इंसैस सिस्टम को लॉन्च किया गया है। तो इस हेडिंग को नोट कर ले और इसके ऊपर क्या लिख ले, एक हजार प्रतिशत। तो अभी हाल में एक हजार प्रतिशत का मतलब क्या है, जो भी छात्र नए जुड़े हैं, तो जिस भी न्यूज के ऊपर मैं एक हजार या पांच सौ प्रतिशत लिखता हूं तो मान के चलिए वो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि परीक्षा में आपको क्या है, छपी हुई मिल जाएगी। तो इस प्रणाली के बारे में अच्छे से समझते हैं क्योंकि मेंस में भी पूछा जा सकता है इसके बारे में और प्रीलिम्स में तो ये पूछा जा ही सकता है।
तो अगर आप देखिए यहाँ पर हमारे रक्षा मंत्री आपको नजर आ रहे होंगे और यहाँ पर आपको भारत का एक सैनिक नजर आ रहा होगा। तो ये जो सैनिक है ये हमारा फ्यूचर इन्वेंट्री सोल्जर के रूप में जाना जा रहा है, यानी कि हमारे भविष्य का एक सैनिक के रूप में देखने को मिलेगा। यानी कि भारत की जो भी हमारे सेना होगी उसके जितने भी सैनिक होंगे वो इस आधुनिक हथियारों से और उपकरणों से लैस होंगे। क्या है ये, इसके बारे में आइए समझते हैं। अगर हम दोस्तों बात करें तो यहां पर जो हमारा एफ इंसैस है ये हमारा पूरा एक make in India defence system है, यानी कि इसको स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है और अब इसको हैंडओवर हमारे जो है सेना को हमारे रक्षा मंत्री जी के द्वारा कर दिया गया है। तो क्या है ये एफ इंसैस, आइए इसके बारे में पहले समझते हैं। एफ इंसैस की अगर हम बात करें तो इसका मतलब होता है future infantry soldier as a system, यानी कि भविष्य की जो हमारी इन्फेंट्री यानी कि हमारी पैदल जो हमारा सैनिक है उसके लिए ये प्रणाली को विकसित किया गया है। तो ये जो हमारी प्रणाली है ये अपने आप में बेहद खास होने वाली है। क्या है, आइए इसकी इमेज से समझने का प्रयास करते हैं। अगर हम इसकी इमेज को देखें तो मैं थोड़ा आपको जूम करके यहाँ पे दिखाता हूं। तो अगर आप इस सैनिक को देखेंगे तो इसके सर के ऊपर एक दूरबीन आपको नजर आ रही होगी, है ना। तो यहां पर एक होलोग्राफिक आपको साइट के लिए एक आपको दूरबीन दी गई है जो कि 200 मीटर तक के टारगेट को हमारा क्या करेगी, लोकेट करेगी। तो 200 मीटर तक के टारगेट में हमारा ये दूरबीन क्या करेगी, हमारा दुश्मनों को को चिन्ह पाएगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हमारे जो ये सैनिक हैं इनके हाथ में एक राइफल आपको नजर आ रही होगी। अभी समझ लीजिए, मैं नोट करा दूंगा, ठीक है, अभी पहले समझ लीजिए। तो ये जो राइफल है इसको हम लोग ए के दो सौ तीन कह रहे हैं। जैसे ए के फोर्टी सेवन होता है तो वैसे ये ए के टू जीरो थ्री है जो कि रशिया के साथ कोलैबोरेट करके भारत ने बनाई है। तो भारत के सभी सैनिकों के पास ये आधुनिक राइफल होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहां पर इनके शरीर पर एक बुलेट प्रूफ जैकेट रखी गई है। ये जो बुलेट प्रूफ जैकेट और ये हेलमेट है ये 9 एम एम तक का ए के फोर्टी सेवन की गोलियों को भी हमारा रोक सकता है। आपको पता ही है कि ए के फोर्टी सेवन की जो गोली होती है वो सबसे खतरनाक मानी जाती है, वो किसी भी टारगेट को हमारा भेद कर सकती है। लेकिन ये जो हेलमेट है और वेस्ट है ये 9 एम एम तक के ए के फोर्टी सेवन के हमारे जो गोलियां हैं उसको क्या करेगी, हमारा निष्क्रिय कर देगी। इसके अलावा हमारे सैनिकों के कान में एक हमारा हैंड्स फ्री होगा जो कि वो बैटल फील्ड में अपने सह हमारे जो कर्मी हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट करने में या कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे। तो क्लियर है सभी को, नोट कर लीजिए। अब इसको एक एक करके आइए नोट करने करते हैं।
तो सबसे पहले इसके अंदर हमारे पास क्या है, ए के दो सौ तीन, ए के दो सौ तीन राइफल है, ठीक। दूसरा अगर हम बात करें तो यहां पर हमारे पास एक क्या है, होलोग्राफिक साइट के लिए, होलोग्राफिक साइट के लिए एक 200 मीटर का, 200 मीटर के टारगेट को हमारा चिन्हने के लिए एक हमारी दूरबीन लगाई गई है। इसके अलावा हमारे 9 एम एम के ए के फोर्टी सेवन के हमारे एम्यूनेशन या फिर हमारा जो भी इसकी गोलियां हैं इससे बचाने के लिए हेलमेट एंड वेस्ट यानी कि हमारा कवच दिया गया है, बुलेट प्रूफ जैकेट। और चौथा जो है वो है हमारा hands free, hands free headset दिया गया है जिसका इस्तेमाल हमारा कम्युनिकेशन के लिए किया जाएगा। क्लियर है सभी को? तो ये चार आधुनिक चीजें हैं जो कि सैनिकों को यहां पर दी जा रही है। क्लियर, नोट कर लीजिए। तो बच्चों राजेश सर हमारे साथ जुड़ गए हैं। बच्चों राजेश सर का स्वागत कीजिए, आपके हिस्ट्री के शानदार और जानदार टीचर सर, आपको जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। और बच्चों शाम को छह बजे सर की क्लासेस होती है, तो आप सभी लोग शाम को छह बजे सर की क्लासेस में जरूर से उपस्थित होइएगा। बहुत ही जबरदस्त हिस्ट्री की सीरीज सर लेकर के यूट्यूब पे इस समय चल रहे हैं, ठीक है। तो सर के साथ शाम को छह बजे जरूर जुड़िएगा। चलिए, अच्छा मधु भी जुड़ी है, मधु को जन, जन्म दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो इसी तरह आप उन्नति करते रहें, आगे बढ़ते रहें और जीवन में अपने लक्ष्यों को प्राप्त करते रहें। चलिए बढ़ते हैं अब अगली न्यूज की तरफ, जो कि एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है और हमारे रक्षा के क्षेत्र से जुड़ी है। तो भारत की हमारी जो नौसेना है उसके द्वारा हाल ही में एक डॉनियर मैरीटाइम रिकॉन्साइंस एयरक्राफ्ट को श्रीलंका को उपहार में दिया गया है। तो क्या है ये, आइए इस उपहार के बारे में जानते हैं जो कि श्रीलंका के को भारत की तरफ से मिला है। तो हेडिंग को पहले नोट कर लें, फिर इसके बारे में विस्तृत तौर पर चर्चा करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप में से जिन्होंने भी अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है यूट्यूब पे, फटाफट से इस सेशन को लाइक कर दीजिए, ताकि हमें भी पता लगे कि आपको हम जो ये पढ़ा रहे हैं, जो ये समझा रहे हैं, वो आपको पसंद आ रहा है कि नहीं। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं हमारे इस न्यूज की। तो हाल ही में अगर हम बात करें तो हमारे देश ने जब अपनी आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई 15 अगस्त को, तो उसी दिन भारत की हमारी नौसेना की तरफ से श्रीलंका को ये उपहार में दिया गया। तो अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर ये हमारा जो श्रीलंका को हमारा जो ये उपहार में दिया गया है, तो वहां पर जितने भी अधिकारी हैं भारत और श्रीलंका के दोनों यहाँ पर मौजूद नजर आ रहे हैं। तो अगर हम बात करें तो ये डोनियर जो हवाई जहाज है या एयरक्राफ्ट है, इसका उद्देश्य क्या है? तो ये जो हमारा एयरक्राफ्ट है इसका काम है कि ये हमारी श्रीलंका को हमारे तमाम प्रकार के जो अपराध हैं, जैसे कि स्मगलिंग होना, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होना या ड्रग्स को हमारा ट्रैफिकिंग होना, इन सबको रोकने में मदद करेगा। तो इसके माध्यम से श्रीलंका की जो हमारी नौसेना है वो गश्त लगा सकती है, पेट्रोलिंग कर सकती है और इस प्रकार की किसी भी क्रिमिनल एक्टिविटी या किसी भी प्रकार के अपराध को रोकने में उनको मदद मिलेगी। तो इस डॉनियर हवाई जहाज के माध्यम से smuggling, drug trafficking, drug trafficking का मतलब क्या है, दवाइयों की या ड्रग्स की तस्करी, और हमारा अन्य चीजें जैसे कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग यानी कि मानव तस्करी जैसी चीजों को हमारा रोकने में यहां पर मदद मिलेगी। अब अगर हम बात करें तो ये डॉनियर हवाई जहाज है क्या चीज, तो अगर हम बात करें भारत में, तो भारत में एक हमारा पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है जिसका नाम है एचएल, यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। तो उन्नीस सौ तिरासी में एचएल के द्वारा इस डॉनियर हवाई जहाज को निर्माण करना शुरू किया गया। और अगर आप में से कोई एचएल कानपुर के बारे में जानते होंगे तो एचएल कानपुर के अंदर इसका निर्माण होता है। तो याद रखिएगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का जो कानपुर का यूनिट है वहां पर इस डोनियर हवाई जहाज का निर्माण होता है। और लब, लब, लगभग अभी तक हमारे देश के अंदर 124 डोनियर हवाई जहाज को बनाया गया है। तो उसी में से एक हवाई जहाज को, एयरक्राफ्ट को श्रीलंका को भारत की सरकार के द्वारा गिफ्ट कर दिया गया। क्लियर, नोट कर लीजिएगा। क्लियर है? चलिए, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कहां पर बना है और हमारा इसका इंपॉर्टेंस क्या है। ठीक है, तो ड्रग वगैरह तमाम प्रकार की तस्करियों को रोकने का इसका उद्देश्य यहां पर है। चलिए बढ़ते हैं अब अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज आती है आईआरडीएआई के द्वारा। आईआरडीएआई है क्या, पहले समझते हैं और उसके बाद जानते हैं कि बीमा मंथन हैकाथॉन है क्या। तो अगर हम आईआरडीएआई की बात करें तो ये हमारे देश में एक ऐसा प्राधिकरण है या एक ऐसा संस्थान है जो कि बीमा क्षेत्र के लिए नियम बनाता है और उसका संरक्षण करने का काम करता है। यानी कि जितनी भी बीमा कंपनियां हैं उनके द्वारा जो भी नियम है या कानून है उनको फॉलो किया जा रहा है कि नहीं, वो सब सही है कि नहीं। तो अगर हम आईआरडीए की बात करें तो इसका मतलब है इंश्योरेंस रेगुलेटरी and development authority. तो ये जो आईआरडीए है इसकी स्थापना 1999 में की गई थी और आप में से कोई बता सकता है इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? आईआरडीए का मुख्यालय कहां पर है? हैदराबाद में। ठीक है, तो नोट कर लीजिएगा, हैदराबाद में इसका मुख्यालय मौजूद है। तो ये जो आईआरडीए है अब हमारे बीमा के क्षेत्र में एक हैकाथॉन को लाया है। हैकाथॉन होता क्या है? आपको मैंने बताया कि आजकल हमारी सरकार के द्वारा एक नया इनिशिएटिव लाया गया है जिसमें वो हमारे देश के नागरिकों के सुझाव जो कि हमारे किसी विभिन्न क्षेत्र के लिए या कार्य के लिए जो महत्वपूर्ण होते हैं उनको भी यहाँ पे शामिल करता है। तो हैकाथॉन एक ऐसा इवेंट या एक ऐसा आयोजन होता है जहां पर आप और मैं या कोई भी आम नागरिक अपने सुझाव विभिन्न विभागों को दे सकते हैं। तो यहां पर यह हैकाथॉन इस बार इंश्योरेंस विभाग के द्वारा लाया गया है ताकि बीमा क्षेत्र में अगर आपके पास कोई भी ऐसे आइडियाज या कोई भी ऐसी चीज है जो कि बीमा क्षेत्र में रेगुलेशन को और मजबूत कर सकती हो या फिर नया रेवोल्यूशन ला सकती हो, यानी कि क्रांति ला सकती है, तो उसके लिए इसको यहां पर लाया गया है। तो याद रखिएगा, हमारा बीमा मंथन का उद्देश्य क्या है? हम आप जैसे आम नागरिकों के सुझाव को इंश्योरेंस सेक्टर में इंप्लीमेंट करवाना। तो अब यहां पर यहां पर कुछ हमारे कंडीशंस को निर्धारित किया गया है, क्या है नोट कर लीजिए। तो आईआरडीए के द्वारा ये जो हैकाथॉन लाया गया है इसके अंदर कुछ हमारे विषय निर्धारित किए गए हैं। क्या किए गए हैं? पहला किया गया है कि ऑटोमेटिक हमारा डेथ क्लेम सेटलमेंट हो, ऑटोमेटिक डेथ क्लेम का सेटलमेंट हो सके। आपने देखा होगा जब भी कोई बीमा लेता है और अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो जब तक उसके परिजन या कोई व्यक्ति के द्वारा उसका क्लेम नहीं किया जाता, उसकी मांग नहीं की जाती, तब तक उसके बीमा की राशि सेटल नहीं होती है। लेकिन यहां पर आईआरडीए का कहना क्या है कि अगर किसी के पास कोई ऐसा आइडिया या कोई ऐसा सॉफ्टवेयर या ऐसा कोई प्रोग्राम है जिसमें अगर कोई व्यक्ति की मृत्यु हो जाए तो ऐसे में तत्कालीन यानी कि ऑटोमेटिकली उसके परिवार को या परिजनों को जो भी उसका नॉमिनी है उसको पैसा अपने आप ही मिल जाए बिना किसी अवरोध के। इसके अलावा यहां पर हमारे जो पॉलिसी होल्डर्स हैं उनके इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करने के लिए भी यहां पर इस हैकाथॉन में आइडियाज को इनवाइट किया गया है। तो जितने भी हमारे बीमा धारक हैं उनके हितों को यहाँ पे संरक्षित करने के लिए यहाँ पर हमारा इस हैकाथॉन को लाया गया है। इसके अलावा कई जगह आपने देखा होगा कि हमारे फेक बीमा भी लोगों को दिया जाता है, यानी कि जबरदस्ती लोगों को कन्विंस किया जाता है कि आप बीमा ले लो, आपके लिए ये अच्छा है या वो अच्छा है। तो उन सब चीजों से छुटकारा दिलाया जाए, क्योंकि बीमा में लोगों के अंदर एक निगेटिविटी आती है। आप में से अगर कोई शेयर ट्रेडिंग या फिर कोई अगर प्रॉपर्टी वगैरह में किसी ने कभी सर्च किया होगा तो आपने देखा होगा कि आपके नंबर पे अपने आप ही लोन के लिए या बीमा के लिए दिन भर फोन आते रहते हैं, जिससे कि हमारे जो भी पॉलिसी होल्डर हैं या कोई भी एक व्यक्ति है उसके अंदर एक नेगेटिव सेंस डेवलप होता है पॉलिसी सेक्टर को लेकर के। तो उस प्रकार के जो भी द्वेष है उनको भी यहाँ पर समाप्त करने के लिए इस हैकाथॉन में आइडियाज को इन्वाइट किया गया है। और इसके अलावा जो सबसे महत्वपूर्ण तीसरा क्षेत्र है वो है हमारा व्हीकल का इंश्योरेंस, हमारे जो गाड़ियां हैं उसका इंश्योरेंस। आपने देखा होगा बहुत सारी गाड़ियां ऐसी है जो बिना बीमा के चलती हैं। तो इनका कहना क्या है आईआरडीए का कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी तकनीक को विकसित कर सकता है जिसमें सड़क पे चलने वाली गाड़ियों का बीमा है कि नहीं, इसके बारे में अपने आप ही पता लग जाए हमारे सरकार को या फिर हमारे आईआरडीए के या फिर जो भी इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़े हुए स्टेक होल्डर्स हैं, ताकि वो उस व्यक्ति को अप्रोच करके उनका थर्ड पार्टी बीमा या फर्स्ट पार्टी या कॉम्प्रिहेंसिव बीमा को कराया जा सके। तो बीमा हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, और व्हीकल इंश्योरेंस में भी यहां पर क्रांति लाने की बात की गई है। तो याद रखिएगा हमारा एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि बीमा सेक्टर में क्रांति लाने का बात कर रहा है। ठीक, अब अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो यहां पे पूछा जा सकता है। ये जो हैकाथॉन है इसका आयोजन जो किया जा रहा है वो हमारे थीम जो कि इनोवेशन इन इंश्योरेंस पर आधारित है। तो नोट कर लीजिएगा, इसकी थीम है इनोवेशन इन इंश्योरेंस, यानी कि नवाचार को हमें बीमा क्षेत्र में लाना है। तो ये इस बार इसकी क्या है, थीम है। तो ये तो बात हो गई हमारी किसकी, इस पूरे हैकाथॉन की। अब सबसे मुद्दे की बात, आपका फायदा क्या होगा, है ना, हमारा आपका जो हम अपने विचार दे रहे हैं, आइडियाज दे रहे हैं ताकि बीमा के क्षेत्र में क्या है, हम बदलाव लाए, तो हमारा आपका फायदा क्या होगा। हमने इंश्योरेंस सेक्टर का तो कर दिया फायदा, तो इसके लिए सरकार ने या फिर आईआरडीए ने क्या प्रावधान लाए हैं कि जो भी व्यक्ति के आइडियाज या फिर जो भी उनके मॉडल्स को हमारा पसंद किया जाएगा तो उनको एक मौका होगा कि वो हमारे अधिकारियों के सामने और सरकार के सामने इसको प्रस्तुत करें और इनको यहाँ पे कुछ सम्मान की या फिर पुरस्कार की राशि भी दी जाएगी। तो कितनी राशि या क्या मिलना है इसकी घोषणा नहीं की गई है, लेकिन यहाँ पे ये बताया गया है कि जिसके भी मॉडल शॉर्टलिस्ट होंगे या जिसके भी आइडिया शॉर्टलिस्ट होंगे उसको यहाँ पे पुरस्कृत किया जाएगा। क्लियर? तो याद रखिएगा उनको यहाँ पे पुरस्कृत करने का भी प्रावधान रखा गया है। क्लियर? नोट कर लीजिए।
Very good morning. चलिए अब बढ़ते हैं अपनी अगली न्यूज की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी भी जा सकती है। क्या है ये न्यूज, आइए समझते हैं। तो मध्य प्रदेश का जो मांडला जिला है वो भारत का पहला हमारा फुल्ली फंक्शनली लिटरेट डिस्ट्रिक्ट के रूप में घोषित कर दिया गया है। तो क्या है इसका मतलब, आइए पहले ये समझते हैं कि यानी कि कार्यात्मक रूप से साक्षर किसे कह सकते हैं, यानी कि कोई भी व्यक्ति फंक्शनली लिटरेट कब होता है और इसके लिए मांडला के द्वारा क्या प्रयास किए गए और साक्षरता दर के क्या आंकड़े थे इसके 2011 की जनगणना में, उस पर नजर डालते हैं। अगर हम दोस्तों बात करें तो फंक्शनल लिटरेट का मतलब क्या होता है? फंक्शनल लिटरेट का मतलब क्या है, यानी कि कार्यात्मक रूप से साक्षर व्यक्ति का मतलब क्या है? कोई भी व्यक्ति जो अपना नाम लिख सकता हो या फिर हमारी गिनती को पढ़ सकता हो या फिर उनको काउंट कर सकता हो या कुछ लिख सकता हो, उसको हम लोग फंक्शनल लिटरेट कहते हैं। यानी कि आपको जरूरी नहीं कि आप हाई स्कूल, इंटर या ग्रेजुएट हो, बस आपको अपना नाम को लिख, लिखना आना चाहिए या फिर आप गिनतियों को यानी कि डिजिट्स को आप काउंट कर सकते हो और कोई भी भाषा में कोई भी पत्र या कोई भी कागज लिखा है उसको आप रीड कर सकते हैं। तो आपको फंक्शनली लिटरेट या फंक्शनल लिटरेट के रूप में कहा जाएगा। ठीक है, समझ में आया। अब अगर हम बात करें तो 2011 की अगर हम जनगणना की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार मांडला जिला के अंदर अड़सठ प्रतिशत हमारी साक्षरता दर थी, यानी कि लिटरेसी जो रेट था हमारा वो क्या था, 68 परसेंट। लेकिन अगर हम 2020 की बात करें तो 2020 में एक रिपोर्ट आई थी जिसके अंदर ये बताया गया था कि मांडला जिले के अंदर मात्र जो हैं 2.25 लाख लोग क्या हैं हमारे अभी भी अशिक्षित हैं, यानी कि इलिटरेट हैं। तो मांडला का जो जिला प्रशासन है उन्होंने इसी रिपोर्ट का हमारा आधार बनाया और यहीं पर एक नया स्कीम को, एक नई हमारी पहल को लॉन्च किया, जिसके बाद हमारे मांडला जिले के अंदर सभी लोग जो 2.25 लाख लोग भी अनपढ़ रह गए थे उनको भी फंक्शनल लिटरेट के रूप में हमारा तैयार कर दिया। तो क्या है ये स्कीम, आइए समझते हैं। तो पहले तो फंक्शनल लिटरेट का मतलब समझ में आया और बैकग्राउंड समझ में आया, यस और नो, यहां तक सबको समझ में आया? चलिए अब बात करते हैं।
चलिए अब अगर हम देखें यहाँ पर तो मध्य प्रदेश के जो हमारे राज्य मंत्री हैं विशाहुल सिंह जी के द्वारा यह बताया गया कि मांडला जो है पहला हमारा फुल्ली फंक्शनल डिस्ट्रिक्ट बन गया है। तो वर्ष 2020 के दौरान जो है मांडला का जो प्रशासन है उसके द्वारा निराक्षरता निराक्षरता से आजादी अभियान की शुरुआत की गई थी। तो 2020 में इसकी शुरुआत की गई और जिले के अंदर जो भी हमारे हमारे शिक्षा विभाग या फिर महिला और बाल विकास मंत्रालय या फिर सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उनको यहाँ पर ट्रेंड किया गया कि वो लोगों के घर घर तक जाएं और उनके अंदर ये हमारी जो कार्यात्मक साक्षरता है उसको बढ़ाएं, यानी कि उन लोगों को लिखने पढ़ने के बारे में बताएं और उनको सिखाएं भी, ताकि वहां के लोग हमारे फुल्ली फंक्शनल लिटरेट हो पाएं। तो ये जो इनिशिएटिव है यानी कि निसाक्षरता से आजादी अभियान के लिए इसकी शुरुआत 2020 में की गई थी और दो वर्षों के उपरांत हमारा मांडला क्या है, भारत का पहला फुल्ली फंक्शनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बन गया है। क्लियर? नोट कर लीजिए। क्लियर है? यहां पर कोई कंफ्यूजन या डाउट किसी को? तो कैसे बना और क्या इसके पीछे का हमारा उद्देश्य था, याद रखिएगा। क्लियर आकाश? तो इसका हमारा योजना समझ में आई, निरक्षरता से आजादी अभियान। ठीक है, हेडिंग दिखा दें, हेडिंग देख लीजिए, दोबारा रिपीट कर दे बेटा, दोबारा इसका देखो मतलब क्या है। देखो मांडला जो जिला है मध्य प्रदेश का, 2011 की जनगणना के अनुसार अड़सठ प्रतिशत हमारी वहां की साक्षरता दर थी, यानी कि बत्तीस प्रतिशत लोग अभी भी अनपढ़ थे। लेकिन अगर हम 2020 की एक रिपोर्ट की बात करें तो वहां पे लगभग सवा दो लाख लोग हमारे क्या थे, अभी भी अशिक्षित थे। तो इसी रिपोर्ट को आधार बनाते हुए मध्य प्रदेश के मांडला प्रशासन के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई, जहां पर हमारे जितने भी सरकारी अधिकारी हैं संबंधित विभाग के, शिक्षा विभाग के, सामाजिक कार्यकर्ताओं को और महिला बाल विकास मंत्रालय के हमारे अधिकारियों को और कर्मचारियों को लोगों के घर घर भेजा गया, जहां पर लोगों की हमारी जो हमारी कार्यात्मक साक्षरता है उसके बारे में उनको लिखना पढ़ना और हमारा जो नाम वगैरह लिखने के बारे में सिखाया गया। तो इन सब चीजों को बताने के बाद अब मांडला के अंदर हर व्यक्ति लिख सकता है, पढ़ सकता है और चीजों को समझ सकता है। क्लियर? तो बस इतनी सी न्यूज है। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ।
सर ये योजना किस किसने किया है लॉन्च? बेटा विभाग ने किया, वहां का जो एजुकेशन विभाग है उनके द्वारा किया गया है, ठीक है। और वहां के जो अभी राज्य मंत्री है उनके द्वारा इसका ऐलान किया गया कि यह हमारा हो गया है। बेटा प्रिया, यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा मध्य प्रदेश में है मांडला, एमपी। एमपी का मतलब क्या है, है ना? एमपी का मतलब क्या है? मध्य प्रदेश है, ठीक है। नीचे भी लिखा है मध्य प्रदेश, ठीक। चलिए बढ़ते हैं अब अगली न्यूज की तरफ, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट हमारी ये न्यूज है। तो बांग्लादेश की एक आर्किटेक्चर मरीना तबस्सुम जो है साउथ एशिया के पहली व्यक्ति बन गई हैं जिनको Lisbon Triennial life time achievement award से सम्मानित किया गया है। तो ये कहाँ की हैं? बांग्लादेश की मूल निवासी हैं। तो क्या किया गया है इनके द्वारा, आइए समझते हैं, और जिसके लिए इनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो अगर हम दोस्तों बात करें तो यहाँ पर आपको दो पिक्चर नजर आ रही होंगी। यहाँ पर अगर आप देखें तो दो पिक्चर आपको नजर आ रही होंगी। यहाँ पर एक मकान नजर आ रहा होगा और यहाँ पे बैम्बू के हट नजर आ रहे होंगे। तो ये जो हमारे मॉडल हैं, ये हमारे रहने के मॉडल्स हैं जो कि इनके द्वारा हमारा डिजाइन किया गया है। तो अगर आप पहला मॉडल देखेंगे तो ये एक प्रकार का हमारा ऐसे पक्के मकान है जहां पे गरीब लोग रह सकते हैं। तो बांग्लादेश के अंदर इसको हमारा बनाया गया, किसके द्वारा? मरीना तबस्सुम के द्वारा, जहां पर हमारे लोग रह सकते हैं। अगर हम बात करें तो इसके अलावा इन्होंने बांग्लादेश के अंदर एक मस्जिद का भी निर्माण किया जिसको बैत उर रौफ के नाम से जानते हैं, जो कि अपने आप में क्या है, एक बहुत ही यूनिक हमारी क्या है, मॉस्क है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहां पर आप देखोगे एक बैम्बू के मकान नजर आ रहे हैं। तो बांग्लादेश में बैम्बू की खेती बहुत ज्यादा होती है और, और बांग्लादेश में रोहिंग्या मुस्लिम का भी हमारी बहुत बड़ी समस्या है। आपने देखा होगा कि भारत के अंदर भी कई रोहिंग्या मुस्लिम्स हमारे पलायन कर चुके हैं। तो बांग्लादेश में एक जगह है जिसका नाम है कॉक्स बाजार, वहां के उकिया इलाके के अंदर इस प्रकार के बैम्बू के मकान बनाए गए हैं ताकि जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज हैं उनको यहां पर रहने की सुविधा मिल सके। तो रोहिंग्या मुस्लिम के लिए जो इन्होंने ये मकान बनाए रिफ्यूजीज के लिए, और ये जो मॉस्क और इस प्रकार के मकानों का निर्माण किया जो कि गरीबों के लिए एक हमारा बहुत ही कारगर है, उसके लिए इनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। क्लियर? तो नोट कर लीजिएगा क्या काम के लिए इनको दिया गया है। तो ये जो अवार्ड है ये लिस्बन की सरकार के द्वारा हमारा दिया जाता है और अक्टूबर में एक सम्मेलन आयोजित होगा और उसके अंदर क्या है, इनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इनके द्वारा जो प्रमुख कार्य किए गए हैं वो हमारा क्या है, बैत उर राउफ की मस्जिद मॉस्क, जो कि कहां पर स्थित है, ढाका में बनवाई बनाई गई है, उसका निर्माण का डिजाइन क्या है, इनके द्वारा किया गया। दूसरा अगर हम बात करें तो हमारे लो कॉस्ट।
Low cost bamboo bamboo huts का निर्माण जो है यूकिया यूकिया इलाके में किया गया है कॉक्स बाजार के। तो कॉक्स बाजार वहां का एक शहर है, उसका जो यूकिया इलाका है वहां पर इस बैम्बू प्लांट्स को यहाँ पर बनाया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर। तो मरीना तबस्सुम इनका नाम है और बांग्लादेश से आती हैं और वहां पर इनका जो ये योगदान है इसको यहाँ पे सम्मानित किया गया है, ठीक है। रोहिंग्या एक हमारा एक प्रकार की जाति है जो कि हमारा रिफ्यूजी है, बांग्लादेश से भारत में भी काफी आई है, ठीक है। अच्छा, बैम्बू वाला बढ़िया लग रहा है, हाँ वो हमारा रोहिंग्या रिफ्यूजीज के लिए बनाया गया है, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए, फिर बढ़ते हैं अगले न्यूज की तरफ। क्या चीज? नहीं, उनका उनका जो धर्म है उनको हम लोग रोहिंग्या मुस्लिम्स कहते हैं। रोहिंग्या रिफ्यूजीज जो होते हैं वो तो भारत में आके रह रहे हैं। रिफ्यूजी कौन होता है? जो कोई दूसरे देश में आके पलायन करता है। लेकिन असलियत में क्या करें तो ये एक इंडो आर्यन हमारे एथनिक ग्रुप है जो कि म्यांमार और के बॉर्डर के पास पाए जाते हैं। तो रोहिंग्या जो है रैनकाइन स्टेट है एक म्यांमार का, तो वहां के जो मूल निवासी हैं उनको हम लोग रोहिंग्या मुस्लिम या रोहिंग्या पीपल के नाम से जानते हैं। और वो जब दूसरे देश में आ जाते हैं तो उनको हम लोग रोहिंग्या रिफ्यूजी के नाम से जानते हैं। जैसे कि भारत में अगर कोई आ गया तो उनको हम रोहिंग्या क्या कहेंगे? रोहिंग्या रिफ्यूजी कहेंगे, शरणार्थी कहेंगे, क्योंकि वो शरण के लिए कहाँ आए हैं? हमारे देश में आए हैं। तो इसीलिए हम लोग रोहिंग्या रिफ्यूजी कहते हैं। और कास्ट से क्या है, ये मुस्लिम्स हैं, तो इसलिए कई जगह आपको रोहिंग्या मुस्लिम भी नजर आएगा, ठीक है। इसीलिए मैंने यहाँ पर रोहिंग्या रिफ्यूजी और रोहिंग्या मुस्लिम का इस्तेमाल किया है, ठीक है। बेटा लेस्बन एक देश का नाम है, ठीक है, लेस्बन एक देश का नाम है हमारा, ठीक है। लेस्बन क्या है हमारा, बताइए कहां पर है लेस्बन? मैं देश कह रहा हूं, आप लोग के साथ मेरा भी क्या स्लिप ऑफ टंग होने लगा। लेस्बन क्या है? लेस्बन पोर्चुगल की पोर्चुगल की राजधानी है, ठीक है। जैसे हमारे देश की राजधानी दिल्ली है, वैसे लिस्बन क्या है? पोर्चुगल की राजधानी है। तो उनके द्वारा इस सम्मान को दिया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। ऐप पर क्लास नहीं चल रही है तो हो सकता है नेटवर्क का कुछ इशू होगा आपके एंड पर, ठीक। चलिए बढ़ते हैं आज की लास्ट न्यूज पर। आज की लास्ट न्यूज निकल करके आती है, मेघालय के अंदर हमारा दूसरा नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स का आयोजन किया जा रहा है। तो मेघालय का जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है उसको यहाँ पर ये जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो दूसरा संस्करण हमारे नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स का यहाँ पर आयोजित करें। तो 30 अक्टूबर से हमारा ये नॉर्थ ईस्ट का ओलंपिक्स का आयोजन हमारा मेघालय के अंदर होने वाला है। अगर हम बात करें तो इस साल का जो हमारा जो ये इवेंट है ये हमारा और बेहतर और, और बड़ा होने वाला है। क्यों, आइए समझते हैं। अगर हम बात करें तो इसका पहला संस्करण यानी कि इसका पहला एडिशन जो था वो 2018 में मणिपुर में हुआ था। कहां पर हुआ था? मणिपुर में, जहां पर हमारे 12 खेलों को यानी कि 12 अलग-अलग प्रतिस्पर्धाओं को इसके अंदर शामिल किया गया था। तो 12 डिसिप्लिन को 2018 में मणिपुर में आयोजित पहले नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स में किया गया था। और अब जो ये सेकंड एडिशन होना है ये मेघालय में होना है 2022 में, जिसमें अनुमान लगाया जा रहा है जिसमें अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग 4000 के करीब एथलीट यहां पर पार्टिसिपेट करेंगे, जो कि हमारे 18 हमारे अलग-अलग प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेंगे। तो 18 डिसिप्लिन में 4000 एथलीट यहां पर हमारा पार्टिसिपेट करेंगे और लगभग 13 अलग-अलग वेन्यू में इसका आयोजन किया जाएगा। तो इसको नोट कर लीजिएगा, इसमें इससे ज्यादा पढ़ने का कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है, इतना नोट कर लीजिएगा। क्लियर? चलिए, तो नोट कर लीजिए, मेघालय के स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को जिम्मेदारी दी गई है कि दूसरा संस्करण वो नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स का आयोजित करेंगे। अभी इसकी स्टार्टिंग डेट का ऐलान किया गया है, अभी इसका एंड डेट और कंक्लूजन के लिए मेघालय स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को बोला गया कि आप फाइनलाइज करिए। तो 30 अक्टूबर इसकी शुरुआत की डेट बताई गई है, लेकिन अभी समापन के लिए इसका कोई तारीख या फिर ऑफिशियल शेड्यूल अभी डिक्लेयर नहीं किया गया है। तो जब अभी भविष्य में आएगा तो उसके बारे में बता देंगे। फिलहाल अभी क्या है, 30 अक्टूबर से इसकी शुरुआत करने के लिए बोला गया है, ठीक है। चलिए, मेजबानी का मतलब होता है होस्ट करना, है ना, होस्ट करना, यहां पर देखिए लिखा हुआ है। तो चलिए, ये हमारी आज की न्यूज थी। अब आते हैं सीधे क्विज पर और देखते हैं कि क्या-क्या सवाल आज के सेशन से बन सकते हैं। तो पहला सवाल देखते हैं, Which platform Government of India unreveal for better industry and research and development collaboration? तो भारत की सरकार ने बेहतर उद्योग और रिसर्च एंड डेवलपमेंट सहयोग के लिए हमारे किस मंच का हाल ही में अनावरण किया? मंथन, समाधान, नवचार या फिर प्रगति? तो किसका शुरुआत भारत की सरकार के द्वारा हाल ही में की गई है? तो इसका सही आंसर क्या है? मंथन की। तो मंथन एक ऐसा मंच है जहां पर हमारे देश में उद्योग और रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक साथ काम करेंगे। तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया, जरा ये भी कमेंट में बता दीजिए, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Office of principal scientific adviser, जो कि इस समय कौन है? प्रोफेसर अजय कुमार सूद जी हैं, ठीक है। तो office of principal scientific adviser के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है।
अगला सवाल, हाल ही में सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए भारत की सरकार के द्वारा एक डोनियर मैरीटाइम रिकॉन्साइंस एयरक्राफ्ट को इनमें से किस देश को हमारा गिफ्ट में दिया गया? बांग्लादेश, इंडोनेशिया, श्रीलंका या फिर मालदीव्स? तो सही आंसर क्या है इसका? हमारा श्रीलंका। वेरी गुड। तीसरा सवाल आपको बताना है इनमें से कौन सा जिला भारत का पहला पूर्ण रूप से हमारे कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है? खांडवा जिला, जबलपुर, मांडला या फिर कटक? अच्छा, आप में से बता सकता है मांडला जिला किस बड़े शहर के नजदीक है? जबलपुर के पास पड़ता है, जबलपुर के पास। कोई अगर एमपी का होगा तो वो जानता होगा। मांडला में हमारे फेमस हमारे नेशनल पार्क भी है, कौन सा है बताइए, इसके बारे में पता होना चाहिए आप। अगला सवाल आपको बताना है इनमें से कौन पहली हमारी साउथ एशियन व्यक्ति बन गई है जिनको Lisbon triennial life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा? सलमा बेग, सुलेखा पंडित, मरीना तबस्सुम या फिर अरुंधति घोष? बताइए मांडला में कौन सा टाइगर रिजर्व है? अभी तक किसी का आंसर आया नहीं है, सब क्वेश्चन पे ही लगे हैं। जबलपुर के पास पड़ता है मांडला, कौन सा है? मरीना तबस्सुम जो कि बांग्लादेश की हैं, उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से यहाँ पे सम्मानित किया गया है। लास्ट सवाल आपको बताना है इनमें से कौन से राज्य में हमारा दूसरा संस्करण नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक्स का होना है? बताइए, सिक्किम, मणिपुर, मेघालय या फिर असम? हाँ, कान्हा नेशनल पार्क जो कि मांडला के नजदीक पड़ता है, है ना। कान्हा नेशनल पार्क जो है मांडला के पास पे पड़ता है और बहुत ही फेमस हमारा टाइगर रिजर्व भी है। तो मेघालय में हमारा नॉर्थ ईस्ट में हमारा ओलंपिक्स का आयोजन मेघालय में किया जाएगा 30 अक्टूबर से, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये हमारा आज का सत्र था जो कि यहाँ पे समाप्त होता है। I hope कि आपको current affairs की चीजें अच्छे से समझ में आई होंगी। इसके अलावा हमारे BYJU'S Exam Prep पे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स जो कि यूपीपीसीएस के 2023 की तैयारी के लिए शुरू होने जा रहा है, उसके लिए आपके पास एक सुनहरा मौका है। तो हमारा जो कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स होगा उसके अंदर आपको 300 से अधिक हाई क्वालिटी के वीडियोस, डेली, वीकली और मंथली current affairs के वीडियोस, 1000 से अधिक डेली और हमारा वीकली क्वेश्चंस का अभ्यास और 24 घंटे के अंदर हमारा जो क्वेश्चंस है या डाउट्स है उनका कवरेज और टेस्ट सीरीज और सब कुछ आपको यहाँ पे कवर मिलेगा। इसके अलावा ई नोट्स और आपको हार्ड कॉपी में बुकलेट्स भी अवेलेबल होंगी। तो इसके लिए आप अधिक जानकारी के लिए हमारे काउंसलर के नंबर nine six five double zero five two nine zero four पे कॉल भी कर सकते हैं।
और आप में से कुछ लकी छात्रों के पास मौका भी है कि आप हमारे 28 अगस्त को होने वाले स्कॉलरशिप टेस्ट में हिस्सा लें और 90% तक का स्कॉलरशिप प्राप्त करके इन कोर्सेस में हमारे अच्छे डिस्काउंट्स को अवेल कर सकते हैं। तो इन कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में जुड़ने के लिए आप हमारे काउंसलर के नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं और स्कॉलरशिप टेस्ट के माध्यम से यहाँ पे स्कॉलरशिप प्राप्त भी कर सकते हैं। तो 28 अगस्त को सुबह 10 बजे जुड़ना मत भूलिएगा और अपने आप को रजिस्टर करने के लिए आज ही BYJU'S Exam Prep के ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। तो इसी के साथ साथ आज का इस सत्र को यहाँ पे समाप्त करते हैं। हाँ, कल 8 बजे क्विज होगा रोशनी, तो कल सैटरडे है तो वीकली current affairs का क्विज 8 बजे ऐप पर होगा होगा, ठीक है। तो 8 बजे के लिए भी आप तैयार रहिएगा। तो इसी के साथ साथ आज का इस सत्र से यहाँ पे समाप्त करते हैं और अब से कुछ ही क्षणों में 8 बजे विपुल त्रिपाठी सर की भी हमारी पॉलिटी की क्लास होने जा रही है। तो 8 बजे आप लोग विपुल त्रिपाठी सर की पॉलिटी की क्लास के लिए यूट्यूब पर या ऐप पर जहां भी आपको कन्वीनियंट लगता है वहां पर आप लोग जुड़ सकते हैं। तो इसी के साथ साथ एंड करते हैं आज के सत्र को और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, happy Janmashtami, Radhe Radhe, अपना ख्याल रखिएगा और इसी के साथ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। धन्यवाद दोस्तों।